Hi friends, stocks gauge channel में आपका स्वागत है। हम लोगों ने 44 Moving Average Rising पे Daily Time Frame और 15 Minutes Time Frame में ऑलरेडी स्टॉक Screener बना दिए हैं और 44 Moving Average Falling पर भी Daily Time Frame और 15 Minutes Time Frame में ऑलरेडी हम स्टॉक Screener बना चुके हैं। इन सबको यूज करने के बाद आप लोगों के कमेंट आए कि आप 5 Minutes Time Frame में भी ये स्क्रीनर्स बनाइए, तो मैंने 5 Minutes Time Frame में 44 Moving Average Rising और उस पर स्पॉट वाले स्टॉक्स के लिए Screener बना दिया है। तो इस वीडियो में सीखेंगे हम कि उसको यूज कैसे करना है। तो सबसे पहले Chartink ओपन कर लीजिए। यह Chartink का होम पेज है। चार्ट्स की सेटिंग करने के लिए कोई भी एक चार्ट ओपन कर लीजिए। मैंने चार्ट ओपन कर लिया है। चार्ट ओपन करने के बाद यहाँ सेंटर में पीरियड वाली ऑप्शन में 1 डेज सेलेक्ट कर लीजिए और रेंज वाले ऑप्शन में 5 मिनट्स सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद अपडेट चार्ट पे क्लिक कर दीजिए, आपके चार्ट की सेटिंग्स अपडेट हो जाएंगी। उतना करने के बाद यहाँ स्क्रीनर्स पे क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ सर्च बॉक्स में StocksGauge 44 SMA rising 5 minutes type कीजिए और सर्च स्कैन्स पे क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही यह रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। फिर इस पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने उन सब स्टॉक्स की लिस्ट आ जाएगी जिनका 5 Minutes Time Frame में 44 Moving Average Rising है और लास्ट कैंडल ने 44 Moving Average पे सपोर्ट लिया है। तो चलिए सबसे पहला चार्ट चेक करते हैं। मैंने चार्ट ओपन कर लिया है। यहाँ देखिए, इस चार्ट की लास्ट कैंडल ने 44 Moving Average पे सपोर्ट लिया है और इसका 44 Moving Average Rising है। चलिए दूसरा चार्ट चेक करते हैं। मैंने दूसरा चार्ट ओपन कर लिया है। इसमें भी देखिए इसका 44 Moving Average Rising है और इसके लास्ट कैंडल ने 44 Moving Average पे सपोर्ट लिया है। तो आप इसे अपने सिस्टम के अनुसार ट्रेड कर सकते हैं। जैसे कि कुछ समय पहले इसने यहाँ पे 44 Moving Average पे सपोर्ट लिया था और फिर यहाँ से एक अच्छा खासा मूव दिया है। इस तरह के मूव हम इस Screener की हेल्प से इंट्राडे में कैच कर सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए। यदि आपको भी कोई Screener बनवाना है तो आप कमेंट कीजिए और ऐसे ही बेहतरीन स्क्रीनर्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।